Hello students, good morning to all of you. Today I will discuss to you audit program. सबसे पहले आपको इसका मीनिंग समझाने जा रही हूँ कि audit programme होता क्या है। कहते हैं जितने भी ऑडिटर होते हैं वो किसी भी इंस्टीट्यूट या कंपनी का ऑडिट करने से पहले एक प्लान डिज़ाइन करते हैं ताकि प्रॉपर तरीके से अपने जो हमारे असिस्टेंट्स हैं उनको सुपरवाइज़ और कंट्रोलिंग की जा सके। उसके लिए एक प्लान तैयार किया जाता है जिसे audit programme कहते हैं। और जनरली audit programme रिटर्न में होने चाहिए ताकि सभी काम आपके सिस्टमेटिक वे से चलता रहे और किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर एक प्लान को डिज़ाइन कर लिया जाता है तो सभी काम जो है कम्प्लीटली वे में तैयार हो जाता है और इजी वे में कहीं बीच बीच पर अगर ज़रूरत पड़ती है तो ऑडिटर अपने जो असिस्टेंट्स हैं उनको सुपरवाइज़ भी कर सकता है और उन पर कंट्रोलिंग भी कर सकता है। कहते हैं जैसे हमने घर को बनाना है, घर बनाने के लिए आप सबसे पहले एक घर का मैप तैयार करवाओगे, ठीक है, बिल्डर से, और उसका टाइम पीरियड डिसाइड करोगे कि कितने टाइम में वो तैयार हो जाएगा, कितने वर्कर की रिक्वायरमेंट है, ये सारी बातें हम ध्यान में रखते हुए प्लानिंग करते हैं। और ठीक इसी तरह से एक ऑडिटर अपने कार्य का नक्शा बनाता है, यानी कि कार्यक्रम की एक रूपरेखा तैयार करता है जिसके अकॉर्डिंग सारा काम प्लान किया जाता है। तो यहाँ पर जितनी भी प्लानिंग है अपने असिस्टेंट्स को सुपरवाइज और कंट्रोलिंग करने के लिए जो रिटर्न फॉर्म में होती है और सिस्टमेटिक तरीके से होती है, वो आपका audit programme कहलाता है। यहाँ पर दो डेफिनेशन है, in the word of Howard Settler और सेकंड है आर्थर डब्ल्यू हॉलमेस। ये दोनों डेफिनेशन आपने लर्न करनी है। अब अगर ऊपर वाली डेफिनेशन की बात करें, जैसे पहली डेफिनेशन में क्या कहता है, an audit program is an outline of all procedure. Outline क्यों? क्योंकि आपने उसकी रूपरेखा यानी कि उसका जो प्रोसीजर है, स्ट्रक्चर है, वो पहले से ही तैयार कर लिया है। Followed in order to arrive at an option concerning the client financial statement. Second Arthur ji कहते हैं an audit program is a flexible, flexible होना चाहिए ताकि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन उसको चेंज किया जा सके। प्लान प्रोसीजर को ही हम audit programme कहते हैं। तो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इसको क्लैरिफाई किया गया है। जैसे पहली डेफिनेशन में कहा गया है कि ये डिस्क्रिप्टिव इन नेचर होना चाहिए ताकि अकॉर्डिंग टू टाइम उसको चेंज करने की ज़रूरत पड़े तो चेंज किया जा सके, और लास्ट में आपने स्पेस छोड़ना है क्लर्क के सिग्नेचर के लिए। सेकंड कहता है the plan is always in writing and is prepared by the auditor, कि ऑडिटर ही प्लान को तैयार करेगा और वो भी एक रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए ताकि इन फ्यूचर किसी भी तरह के कोई डिस्प्यूट ना हो सके। नेक्स्ट uh, पॉइंट आता है आपका, the main aim of the plan is to ensure that the work of the audit procedure in an efficient manner. कहता है जितना भी ऑडिट का प्रोग्राम है, जो पर्पस है, वो इसलिए प्लान कर किया जाता है ताकि सभी काम आपका एफिशिएंट वे में चलता रहे और स्पेसिफिक टाइम पीरियड पर वो कंप्लीट हो जाए, किसी भी तरह की कोई डिस्टर्बेंस ना हो, इसलिए प्लान को डिज़ाइन कर लिया जाता है। अब आता है audit programme के क्या ऑब्जेक्टिव है। ये जो प्लान हमने जो एक स्ट्रक्चर तैयार किया है वो आखिर क्यों किया है, किस पर्पज़ के लिए किया है। पहली बात, प्रिपेयरिंग ए स्पेसिफिक फ्रेमवर्क। हम एक ऐसा स्पेसिफिक फ्रेमवर्क तैयार कर रहे हैं ताकि with in a specified period आपका जो प्लान है वो अचीव किया जा सके। सेकंड कहता है डिवीज़न ऑफ वर्क। बिल्कुल काम को आपने उनकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग बांटना है, यानी कि जूनियर और सीनियर में आपने डिवीज़न कर देनी है। थर्ड आता है being aware of the progress of work done by the employees. आपको पता होना चाहिए कि जो काम आपने असाइन किया है अथॉरिटी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उनको देनी है, ताकि अगर किसी भी तरह की कोई कमी निकलती है तो उसी डिपार्टमेंट से जाकर आप बात कर सके और कंसर्निंग डिपार्टमेंट से ही बात होगी, पूरा डिपार्टमेंट डिस्टर्ब नहीं होगा। नेक्स्ट आता है in case any employees leaves during the audit. कई बार ऐसा हो जाता है कि ऑडिट के टाइम पर कुछ एम्प्लॉयज़ छोड़कर चले जाते हैं, तो सेम पोस्ट पर आप किसी दूसरे पर्सन को असाइन उस काम को कर सकते हो। Removing the possibility of any work being left out. आपने अपनी पूरी कोशिश करनी है कि प्लान इस तरह से बनाना है ताकि कोई काम बिना रुके ना, बिना रुके, कोई भी काम आपका बिना रुके हो जाए और कोई भी काम आपका छूट ना जाए करने से, इसलिए आपने एक सीक्वेंस वाइज अपने प्लान को तैयार करना है। फिक्सिंग दी रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिल्कुल अथॉरिटी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हर एक एम्प्लॉयज़ को देनी है। Now the next topic is types of audit program. आपके audit programme दो तरह के होते हैं, पहला होता है स्टैंडर्ड प्रोग्राम, सेकंड होता है tailor made program. Standard program को आप फिक्स्ड audit programme भी कह सकते हो, टेलर मेड आपका फ्लेक्सिबल audit programme है, ये इन दोनों नामों से भी आ सकता है। अब देखो नाम से ही पता लग रहा है कि फिक्स्ड audit programme है, यानी कि पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के लिए जो है एक जैसी, चाहे आपके एक के अंदर दस डिपार्टमेंट क्यों ना आ रहे, सबके लिए यूनिफॉर्म इन स्टैंडर्ड है, मतलब सबके लिए स्टैंडर्ड एक जैसे डिसाइड हो गए। हर एक ईच डिपार्टमेंट के लिए सब डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग जो है रूल रेगुलेशन या प्लान नहीं बनाए जाएँगे। लेकिन उसका ड्रॉबैक ये रहता है कि अगर एक प्लान को आप सभी पे अप्लाई कर रहे हो तो कहीं ना कहीं उसके ड्रॉबैक रहते हैं। हो सकता है एम्प्लॉयज़ उस तरीके से काम करने के लिए तैयार ना हो, ये भी हो सकता है कि मैकेनिकल इन वर्क हो जाए, तो बहुत सारी प्रॉब्लम अराइज हो जाती हैं। इसको फिक्स्ड और audit programme कहते हैं, ये एक जैसा रहता है, प्री डिटरमाइंड होता है। टेलर मेड में क्या होता है, हर एक डिपार्टमेंट के लिए सेपरेटली प्लान बनाया जाता है, इसलिए इसको टेलर मेड कहते हैं। ये according to nature of business, nature of transaction, method of accounting, internal controlling की एफिशिएंसी को देख के बनाया। ये ज़्यादा प्रैक्टिकल है अगर देखा जाए तो।
Essentials of a good audit programme. आपको एक audit programme बनाते हो किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए, हम पहले भी इसके पढ़ चुके हैं। हमें कोई भी audit programme को बनाते हुए क्या करना है, नंबर वन इन राइटिंग। कहता है जितने भी audit programme है वो रिटर्न फॉर्म में आने चाहिए ताकि इन फ्यूचर किसी भी तरह से ऑडिट और ऑडिटर और क्लाइंट के बीच में डिस्प्यूट ना रहे। और रिटर्न फॉर्म में होने से मतलब है कि बार बार एम्प्लॉयज़ को आप उन्हें उनको पूछने नहीं आना पड़ेगा ऑडिटर से कि अब इसके बाद क्या करना है, अब इसके बाद क्या करना है। सेकंड बात आता है क्लैरिटी ज़रूर होनी चाहिए। क्लैरिटी में यहाँ पर बताया गया है कि जब भी हम कोई भी प्लान को डिज़ाइन करते हैं, ड्राफ्टिंग करते हैं, वो बिल्कुल सिंपल फॉर्म में होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना होए। क्योंकि जो भी आपका स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है अगर वो डिटेल्ड फॉर्म में होगा, सिंपल होगा, बिल्कुल क्लियर होगा, तो सभी एम्प्लॉयज़ जो है अपने अपने काम को ईजी वे से कर पाएंगे without wasting of the times. Third point आता है डिवीज़न ऑफ वर्क। कहता है उनकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग अगर काम को बांट दिया जाता है तो किसी भी प्रकार की कोई भी डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं होगी। डिवीज़न ऑफ वर्क में आपने उनकी एबिलिटी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि एबिलिटी के आधार पर ही जब आप काम को आप असाइन करते हो तो वो रिस्पॉन्सिबल भी रहते हैं, इससे आपका काम टाइमली कंप्लीट हो जाता है। फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, बिल्कुल जो भी audit programme तैयार किए जाते हैं हमें देखना चाहिए कि वो फ्लेक्सिबल हो, कंपनीज़ के लॉ के अकॉर्डिंग हो या फिर आपका पार्टनरशिप डीड के अकॉर्डिंग हो, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है फ्लेक्सिबिलिटी में। फ्लेक्सिबिलिटी में कहता है there is no problem in altering the programme during this course of the audit some circumstances do arise due to which can not proceed according to the plan and minor deviations have to be made. आपने इस हिसाब से अपना प्लान डिज़ाइन करना है ताकि अगर कुछ थोड़े बहुत चेंजेस करने की ज़रूरत पड़े तो ईजिली उनमें हो सके। फिफ्थ पॉइंट आता है पॉलिसीज एंड प्रोसीजर। कहते हैं जितनी भी audit programme को फॉर्मुलेट किया जाता है आपने कंपनी के जो रूल्स रेगुलेशन है, चाहे वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है, आर्टिकल है या पार्टनरशिप डीड है, सभी की डीपली नॉलेज होना ज़रूरी है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होना चाहिए, जितने भी audit programme ऐसे होने चाहिए जो इंस्टीट्यूट के एम्स के अकॉर्डिंग हो और एक यूनिफॉर्मिटी बनी रहनी चाहिए ताकि काम को टाइमली कंप्लीट किया जा सके। इन सभी बातों को हमें ध्यान में रखना है। प्रीवियस रिपोर्ट, कहते हैं audit programme बनाते हुए पुरानी वाली रिपोर्ट का, जो लास्ट ईयर की रिपोर्ट है उसका क्या काम है, तो उसका ये काम है लास्ट ईयर के जो ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए आपने जो प्लान किया था वो इस करंट ईयर के रिपोर्ट्स में आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे। किन किन चीज़ों को आपने वहाँ पर इग्नोर किया, कौन सी चीज़ें आपको कंसीडर करनी चाहिए थी, ये सारी चीज़ें एक ऑडिटर के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। डिपार्टमेंट वाइज की अगर हम बात करें, कहते हैं संस्था के प्रत्येक विभाग या उप विभाग के लिए अलग-अलग audit programme तैयार करने चाहिए। अगर audit programme एक जैसे होंगे तो वो काम को सिस्टमेटिक तरीके से नहीं कर पाएंगे। अगर audit programme अलग-अलग होंगे तो हर एक डिपार्टमेंट को उसके लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाएगा। मान लो कोई कैश डिपार्टमेंट है, परचेज है, सेल है, सेल रिटर्न है, बी आर है, बी पी है, तो सभी डिपार्टमेंट के लिए अलग-अलग audit programme तैयार किए जाने चाहिए।
तो ये यहाँ तक तो था आपका कि कौन कौन सी बातें आपको जो ध्यान में रखनी है। देखो यहाँ पर एक स्पेसिमेन बना हुआ audit programme का कि cash book, sales day book, B R, purchase day journal, सबकी आपने कास्टिंग, पोस्टिंग, वाउचिंग ज़रूर करनी है। वेरिफिकेशन ऑफ फाइनल अकाउंट और वेरिफिकेशन ऑफ शेड्यूल, अब वहाँ पर स्पेसिमेन आपने एग्जाम में बना कर आना है।